अहमदाबाद में Gujarat University में पढ़ने वाली विदेशी छात्रों से मारपीट का मामला सामने आया। ये बताया जा रहा है कि नमाज पढ़ने को लेकर कुछ उपद्रवियों ने हॉस्टल में घुसकर अफगानी छात्रों को पीटा। इस मामले में पुलिस ने 7 लोगों की पहचान कर ली है और 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया है।
इधर शोर शराबा है, उधर से पत्थरबाजी है, इधर से हमला रोकने की गुहार लगाई जा रही है, उधर लोग आक्रोशित हैं। ये हंगामा, बवाल और मारामारी अहमदाबाद में Gujarat University के एक हॉस्टल की है। इस विश्वविद्यालय में करीब 300 विदेशी छात्र पढ़ाई करते हैं। बताया जा रहा है कि अफगानी छात्र नमाज अदा कर रहे थे, उसी दौरान कुछ उपद्रवी आए और उन्होंने उन्हें नमाज पढ़ने से रोका। अफगानी छात्र नहीं माने तो उपद्रवियों ने इनके साथ मारपीट शुरू कर दी।
नमाज का ही इशू नहीं, पूरी सिक्योरिटी का इशू है। हम एश्योर करते हैं कि इन बच्चों को पूरी सिक्योरिटी हम देंगे। ये एक कल्चरल ओरिएंटेशन का मुद्दा है। भारतीय संस्कृति के साथ उनके साथ बैठ के वो क्या चाहते हैं और हम क्या इस विश्वविद्यालय के परिसर में नियम अनुसार उनको करने की आज्ञा दे सकते हैं, यही अभी हम लोग करने वाले हैं।
हंगामा बढ़ा हुआ था, तुरंत ही पुलिस पहुंची, लेकिन अब तक किसी उपद्रवी को पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकी है।
पुलिस ने अपनी हमारी कुल 9 टीमें हमने बना दी हैं, 4 क्राइम ब्रांच की हैं और 5 डीसीपी लोकल हैं उनके अंडर की हैं। और इसकी पूरा जो भी लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उनके खिलाफ पुलिस कड़क कार्रवाई करेगी, उनको तुरंत गिरफ्तार किया जाएगा। इसकी overall monitoring joint commissioner crime branch करेंगे।